इन शॉर्ट अगर हम डाइजेशन की बात करें तो सबसे पहले ये प्रोसेस, ये पूरी हमारी एलिमेंट्री कैनाल है, माउथ से स्टार्ट होके एनस तक, और ये हमारी बहुत ही लॉन्ग ट्यूब है, कितने मीटर, आठ से नौ मीटर लंबी लॉन्ग ट्यूब है। और ये माउथ, ये आपके बक्कल कैविटी से स्टार्ट होती है। माउथ जो होता है उसको हम बक्कल कैविटी बोलते हैं। इसके अंदर टीथ प्रेजेंट है, टंग प्रेजेंट है, सलाइवरी ग्लैंड प्रेजेंट है। तो टीथ क्या करते हैं, फूड को च्यू करने में हेल्प करते हैं, फूड को चबा चबा के छोटा छोटे पार्ट्स में ब्रेक कर देते हैं। उसके बाद इसके अंदर सलाइवरी ग्लैंड से सलाइवा प्रोड्यूस होता है। सलाइवा फूड के अंदर मिक्स होता है, उसको स्लिपरी और चिकना बना देता है। टंग उसको मिक्स करने का काम करती है। तो इस तरीके से ये फूड जो होता है वो सेमी सॉलिड फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है और ये फूड पाइप या ओसोफेगस में मूव करने लायक हो जाता है। तो अब जब इस चबा लिया गया फूड, इसमें सलाइवा मिक्स हो गया, सेमी सॉलिड फॉर्म में कन्वर्ट हो गया, then ये ओसोफेगस में जाता है। ओसोफेगस में रिंग लाइक मसल्स प्रेजेंट हैं, जिनमें क्या होता है, कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन प्रोसेस के थ्रू इसमें मूवमेंट होता है। और जो फूड का मूवमेंट ऊपर से नीचे की तरफ, मतलब ये फूड जो स्टमक की तरफ बढ़ रहा है, ये मूवमेंट कहलाता है पेरिस्टालिटिक मूवमेंट, पेरिस्टालिसिस बोलते हैं। जब कभी हमें वोमिटिंग होती है तो क्या होता है, एंटी पेरिस्टालिसिस होती है, मतलब उल्टा मूवमेंट होता है। तो उल्टे मूवमेंट को एंटी पेरिस्टालिसिस बोलते हैं। तो पेरिस्टालिटिक मूवमेंट के थ्रू ये फूड क्या होता है, ओसोफेगस से होता हुआ स्टमक में पहुंच जाता है। अब स्टमक में पहुंचता है तो यहाँ पे तीन से चार घंटे फूड की चर्निंग होती है, फूड की चर्निंग होती है और इसकी जो आउटर लाइन, जो इनर लाइनिंग है, इसकी जो अंदर की लाइनिंग है, यहाँ पे म्यूकस प्रोड्यूस होता है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड और डाइजेस्टिव जूस, इस तरह का लिक्विड प्रोड्यूस होता है। म्यूकस क्या करता है, इसकी वॉल को स्लिपरी बनाता है, क्योंकि एचसीएल क्या है, एक स्ट्रॉन्ग एसिड है और ये जो फूड आया ओसोफेगस के थ्रू, इसको एसिडिक बनाने का काम कौन करेगा, हाइड्रोक्लोरिक एसिड। हाइड्रोक्लोरिक एसिड इसको एसिडिक बनाएगा, जिससे ये सिंपलर फॉर्म में ब्रेक डाउन हो जाए। जो फूड हमने लिया है, जो कॉम्प्लेक्स फॉर्म में है, हमने डिफरेंट टाइप के स्टार्च खाए हैं, डिफरेंट टाइप के प्रोटीन्स और जो फूड आइटम्स लिए हैं, वो उनको ब्रेक डाउन करने का काम पहले इसको हाइड्रोक्लोरिक किया जाएगा, इसके फूड के मीडियम को हाइड्रोक्लोरिक किया जाएगा। तो हाइड्रोक्लोरिक करने के लिए इसमें एचसीएल रिलीज होता है जो कि फूड में मिक्स हो जाता है और कुछ डाइजेस्टिव जूसेस प्रोड्यूस होते हैं। अब यहाँ पे इसका मिक्स होने के बाद, डाइजेस्टिव जूसेस के मिक्स होने के बाद और हाइड्रोक्लोरिक एसिड के मिक्स होने के बाद ये फ़ूड जो होता है उसका मीडियम एसिडिक हो जाता है और इसके अंदर पार्शियल डाइजेशन हो जाता है। पार्शियल डाइजेशन होने के बाद ये फ़ूड मूव करता है स्मॉल इंटेस्टाइन की तरफ़। स्मॉल इंटेस्टाइन दो काम करती है। पहले तो ये फ़ूड को कंप्लीट ब्रेक डाउन कर देती है और इसके बाद यहीं से फ़ूड का एब्जॉर्प्शन स्टार्ट हो जाता है। तो इसके लिए इसमें क्या होता है, दो तरह की ग्लैंड्स प्रेजेंट है। एक तो लिवर सबसे बड़ी ग्लैंड, दूसरी है पैनक्रियाज। ये लिवर स्टमक के ऊपर प्रेजेंट है और पैनक्रियाज स्टमक के नीचे प्रेजेंट है। अब लीवर क्या करेगा, लिवर एक तरह का जूस प्रोड्यूस करेगा जिसको हम बाइल जूस बोलते हैं। ये बाइल जूस गाल ब्लेडर के अंदर कलेक्ट हो जाएगा टेम्परेरीली और उसके बाद जब स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर फ़ूड आता है तो ये गॉल ब्लेडर क्या करता है, ये बाइल को रिलीज़ कर देता है। बाइल को रिलीज़ कर देता है तो क्या होता है, फ़ूड का डाइजेशन स्टार्ट हो जाता है। मतलब जो फैट्स होते हैं वो स्मॉल ड्रॉपलेट्स और स्मॉल पार्टिकल्स में ब्रेक डाउन हो जाते हैं और कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स ये भी स्मॉल पार्टिकल्स में ब्रेक डाउन हो जाते हैं। उसके बाद फिर पैनक्रियाज पैनक्रियाटिक जूस रिलीज़ करता है जो कि डाइजेशन को कंप्लीट कर देते हैं, मतलब ये कंप्लीट ब्रेक डाउन कर देते हैं। फैट को फैटी एसिड और ग्लिसरॉल में कन्वर्ट कर देते हैं, प्रोटीन्स को अमीनो एसिड्स में कन्वर्ट कर देते हैं और जितने भी तरह के कार्बोहाइड्रेट्स हैं उनको ग्लूकोज में कन्वर्ट कर देते हैं। तो इस तरीके से स्मॉल इंटेस्टाइन के अंदर कंप्लीट ब्रेकडाउन हो जाता है फ़ूड का। फ़ूड का जब कंप्लीट ब्रेकडाउन हो जाता है तो यहाँ पे विलाई लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है। ये आपको दिख रहा है, ये इनर लाइनिंग जो इंटेस्टाइन की होती है उसके अंदर इस तरीके के स्ट्रक्चर होते हैं, विलाई लाइक स्ट्रक्चर होता है, मतलब आउटग्रोथ अंदर की तरफ़ villi like structure outgrowth type की होती है। और ये इस तरह का स्ट्रक्चर अंदर से क्यों होता है, जिससे यहाँ का सरफेस एरिया इंक्रीज हो सके। सरफेस एरिया क्यों इंक्रीज करना है, सरफेस एरिया इसलिए इंक्रीज करना है कि सरफेस एरिया इंक्रीज होगा तो एब्जॉर्प्शन न्यूट्रिएंट्स का ज़्यादा से ज़्यादा होगा। जितने न्यूट्रिएंट्स ब्रेक डाउन हुए हैं फ़ूड का ब्रेक डाउन के बाद जितने भी न्यूट्रिएंट्स सिंपलर फॉर्म में निकले हैं फ़ूड से, फ़ूड के अंदर हैं, उनको क्या करेंगे, विलाई लाइक स्ट्रक्चर इनको एब्जॉर्ब कर लेंगे और इन्हीं विलाई से ब्लड कैपिलरीज जुड़ी होती हैं जो कि सीधा इन न्यूट्रिएंट्स को ब्लड स्ट्रीम के अंदर पहुँचा देंगे और ब्लड स्ट्रीम के थ्रू क्या होगा, इन न्यूट्रिएंट्स को पूरी बॉडी में सर्कुलेट कर दिया जाएगा। अब इसके बाद अब ये फ़ूड कहाँ जाएगा, लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर जाएगा। लार्ज इंटेस्टाइन के अंदर क्या होगा, जो न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब हो गए हैं फ़ूड के अंदर के बचे हुए न्यूट्रिएंट्स को जो है एब्जॉर्ब कर लिया जाएगा। जो लार्ज इंटेस्टाइन होती है ये डेढ़ मीटर लंबी होती है और ये एक वाइट ट्यूब है, इसके अंदर जो है जो न्यूट्रिएंट्स एब्जॉर्ब नहीं हो पाए हैं, उनका एब्जॉर्प्शन हो जाएगा और जो वाटर उसके अंदर प्रेजेंट है, उसको एब्जॉर्ब कर लिया जाएगा। अब ये सेमी सॉलिड फॉर्म में इस फ़ूड को रेक्टम में कलेक्ट कर दिया जाएगा। ये अनडाइजेस्टेड फ़ूड रेक्टम में कलेक्ट हो जाएगा। रेक्टम में कलेक्ट होने के बाद ये एनस से बॉडी से बाहर रिमूव कर दिया जाएगा। तो ये है डाइजेशन का कंप्लीट प्रोसेस।